गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम क्लास थर्ड स्टैंडर्ड के Hindi सब्जेक्ट का फर्स्ट लेसन लर्न करने वाले हैं। उस लेसन का नाम है Jodakshar Abhyas-1। जोड़ अक्षर, जोड़ अक्षर यानी कि दो अक्षरों को जोड़कर जो शब्द तैयार होता है उसे हम कहते हैं जोड़ अक्षर। फॉर एग्जाम्पल गन्ना, बच्चा, छुट्टी, हिम्मत, बिल्ली, सज्जा, डिब्बा, गड्डी, कुत्ता, गुस्सा एंड छप्पर। यहाँ पे भी हमें जो शब्द दिए गए हैं उन शब्दों में दो अक्षर को जोड़ा गया है और उसी से वो जोड़ अक्षर तैयार किया गया है। गन्ना, यहाँ पे न और न को जोड़कर गन्ना यह शब्द तैयार हुआ है। यहाँ पे भी बच्चा, च और च को जोड़कर यह शब्द तैयार हुआ है, इसे हम कहते हैं जोड़ाक्षर। पप्पू की शाला में छुट्टी की घंटी बजते ही बच्चे इकट्ठे होकर हुल्लड़ मचाने लगे। देखो बच्चों, हमारी पाठशाला की तरह भी यहाँ पे हमें एक पाठशाला दी गई है और आपकी तरह ही इस पाठशाला में भी पप्पू नाम के लड़के के साथ उसके फ्रेंड भी पढ़ने के लिए आते हैं। वह पढ़ने के लिए स्कूल में गए थे और उनके स्कूल की छूटने की घंटी बजती है, तो वह घंटी बजने, बजते ही वह क्या करने लगे, सब बच्चे इकट्ठे होकर हुल्लड़ मचाने लगे, यानी कि शोर मचाने लगे, चिल्लाने लगे। हुल्लड़ मचाना यानी शोर मचाना, मस्ती करना, वो, वो भी शोर मचाने लगे। जैसे कि आप लोग, जब आप लोगों की भी पाठशाला छूटने की घंटी बजती है तब आप सब लोग बहुत जोर से चिल्लाते हैं और मस्ती भी करते हैं। यह मैंने कई बार अनुभव किया है। उसी तरह से ही वह शरारती बच्चे भी मस्ती कर रहे हैं। इससे शिक्षक को गुस्सा आ गया। इससे क्या हो गया, उनके शिक्षक को बहुत गुस्सा आ गया क्योंकि उस आवाज़ से उनको बहुत डिस्टर्ब हो रहा था, इसलिए उनको बहुत गुस्सा आ गया। वे बच्चों को समझाने लगे। फिर वह बाहर आके देखो यहाँ पे वो टीचर्स खड़े हैं और उन लोगों को डांट रहे हैं और उनको बोल रहे हैं कि हुल्लड़ मत मचाओ, मस्ती मत करो। तो वह बाहर निकलकर उनको बोल रहे हैं कि बच्चों, बच्चों को समझाने लगे कि बच्चों हुल्लड़ मत मचाओ, मस्ती मत करो, चुपचाप अपने घर जाओ। मुन्नी पप्पू चिल्लाना बंद करो, हल्ला करना बुरी बात है। क्या कहा उन्होंने कि चिल्लाना बंद करो, हल्ला करना बुरी बात है, क्योंकि हल्ला करने से, चिल्लाने से हम लोगों की वजह से दूसरे लोगों को दिक्कत होती है, प्रॉब्लम होती है, इसीलिए चुपचाप अपने घर जाओ, ऐसे उनके टीचर ने उन्हें समझाया। देखो बच्चों, यह हमें बहुत छोटा सा लेसन दिया गया है। इस लेसन से बस इतना ही कहा गया है कि यहाँ पे जो शब्द आए हैं बहुत, वह जोड़ अक्षर है, यानी कि पप्पू, प प एंड प को जोड़कर यह शब्द तैयार हुआ है। उसी तरह से छुट्टी, ट एंड ट को जोड़कर यह जोड़ शब्द तैयार किया गया है। यह इसी पाठ से हमें पता चलता है, मालूम चलता है।